हालो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केलकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन और वेशनमुक्ति तग्य हूं महाराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूं हमारा यहां हस्पिटल एक जो मनोरुगणों को हम भरती करते हैं जिसमें रिष्दारों के साथ में हम भरती करते और दूसरा एक हास्पिटल है वहाँ शरावी नशाज उनको है उनको और मेंटल पेशेट को बिना रिष्दार हम भरती करते हैं आज मैं आपके सामने आने वाला हूँ विशे लेकिए डिप्रेशन उसको identify कैसे करना पहचानना कैसे डिप्रेशन है बहुत ही common बिमारी है करीब गरीब 5 से 17 परतिशत लोगों को आम पब्लिक में डिप्रेशन की बिमारी होती है ज्यादा तर ये बिमारी मतलब male female में पुरुश और महला इसमें महलाओं को ज्यादा होती है और approximately 40 साल के उमर में ये बहुत ज्यादा दिखाई देती है यदि उदासिंता के या डिप्रेशन के लक्षन continuous दो हपते तक है और मैं अभी जो बोलना हुआ है लक्षन उसके पांच में से 9 लक्षन है तो उसको डिप्रेशन है ऐसा माना जाता है पिर उसको पैचामना कैसे कई इसको डिप्रेशन है करके हमको रोज़ के जीवन में भी हमको दिखाई देता है कि बोलने मैं मूड़ खराब है मुझे उदास लग रहा है निराश्य आ गई है मुझे कुछ समझता नहीं है इसमें भी लोग बोलते रहते हैं तो वो मूड खराब होना या डाउन लगना वो अलग बात है वो तो कभी सारा लोगों को कभी सारे समय तक दिन में होता होना वर हम यह उसकी बात कर रहे हैं कि दो हक्ते तक कुछ लक्षन दिखाई देते हैं जिससे काम की उपर प्रभाव पड़ता है और वह पेशन जो है वह सफर करता है तकलिफ होती है उसको वह डिप्रेशन की हम बात कर रहे हैं तो कौन से लक्षन है नंबर एक है की सैडनेस ऑव मूड मतलब उसका मूड जो है भावना वह उद लग लग रहा है उसको रोड़ा आता है उसके वज ser और वह बिना कुछ कारण रोता है कुछ पेशन्ट कुर्वाइनिया ओसा लगता है कि मैंने रोना चेहिंदम होग और रोना नहीं आता ऐसे बैसे लोग बोलते हैいつ नंबर दो का है क्ज़ फूखने लगना है तो यह और उनका वजन भिखट जाता है और कुछ लोग ऐसे रहते हैं कि जिनको ज्यादा भूग लगती है डिपरेशन में और ज्यादा भूग लगने से उनका उनको मोटा पा जाता है है लोल्टा भी होता है तो भूख नहीं लगना या क्या था भूख लगना फिर तीसरा है और इंपॉर्टन जो है वह लॉस अब इंट्रेस्ट मतलब रूची नहीं होना कोई भी बात में रूची ना काम करने में रूची ना कहीं जाने आने में रूची ना शादी या कोई सम बात करने में रूची नहीं उसको एक स्पेसिफिक टर्म है अन्हेडोनिया अन्हेडोनिया बनलबनाओं को मुवी देखने के लिए उनको इंट्रेस्ट नहीं लगता कोई गप्य मारेंगे कोई घुमने चले जाएं कुछ नहीं लगता हूं को ऐसा ता कुछ ना करूं मैं तो बीच बीच में निन खुलते जाती है मतलब साउंड श्लिप ने आती गहरी निन ने आती और इसमेने मूर का बताया ना तो यह मूर का सुभो जल्दी उट जाते हैं और उटने के बाद में बिना कुछ वज़ा सुभों को ऐसा लगता है कि बहुत में दुखी हो और उदास हूं सुभे सुभे कारण निये निन से उठने के बाद में रखता हूं कि वे उदास इंता जाद है तो कुछ लोगों को निन ज्यादा आती है बहुत सोते हूं साथा आठाट ददद घंटे सो जाएंगे कुछ करेंगे ने और सोती रहेंगे दिन भर मगर निन नहीं आने का लगनधा लक्ती सब्सक्रां फुछां में पाली लोग जियां फिर नेट से पांचा वां साइको मोटर एक्तिषिटिए शाय एक्नु जाने का लिय को कुछ निकलते नहीं है तो जो हमारी एक्टिविटी वो डाउन हो जाती है या फिर कुछ लोगों में बहुत ज्यादा घबराट और रेस्टलेस होती है उसको ओलते एजिटेटेट डिप्रेशन वो क्या करेंगे इदर से उदर जाएंगे उदर से इदर जाएंगे घबराट और कुछ बोलने की कोशिश करेंगे मंगर बोलेंगे नहीं और ऐसा बहुत ही रेस्टलेसनेस घबराट होते रहती है तो साइको मोटर एजिटेशन उनको होता है फिर नेक्स चटवा हुआ है एनर्जी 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 लेवल उत्सा या उर्जा तो बहुत ये लोगों सुबह जली उठने के बाद में सुबह जली निन खुल जाते उसके बाद में उनको लो एनर्जी वीकनेस टाइडनेस उदा सिंदा और जैसा इसा दिन निकल जाता आगे आगे बढ़ता है तो शाम तक ये लोग अच्छे हो जाते है और फिर शाम को थोड़ा सा अच्छा ल थकान के उनको तो यह चाल साथ उसे इंदा से होता है फिर शाद उनको लगता गींट गल्त मतलब ऑस ऐसा लगता है कि मैंने बहुत उनको भाद की उपास्ट की क्या हुआ है वह नहीं करना चाहिए था या उनको अगता कि मैं कुछ काम का नहीं हूं यह बहुत पाप किये हुए वैसा में तो कुछ काम का रहा ही नहीं हूं ऐसा उनको लगता है फिर उनको होपलेसनेस लगता है मतलब कोई आशा नहीं लगती फ्यूचर के बारे में सब निराशा रहती हो उनको कोई अच्छा होंगा नहीं मेरे बच्चों का एजूकेशन कैसा होंगा पता नहीं मुझे बहुत बुरे दिन आने वाले हैं हमारे पास का पैसा निकल जाने वाला है हमक पर आठवा जो है सिम्टम लक्षन जो है वह कॉंसेंट्रेशन मतलब ख्याल में रहना कोई काम में वह कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाते हैं तो इसके वाज़ेद भूल जाते हैं भूलकड़पना आजाता है कोई भी कामें एक चित्त नहीं रहता हूंगा एक सरीकाव काम करन तो फिर अवरत रहा है तो ईकल खाना बनान नहीं जमता कुछ काम करने जमता पुरुष रहा दोसको काम में खाना धन्दे पाने में जो लोक्री करना भी नहीं एक क्युक्ष और पामें के शिरby's just गम यह नवदा्य ज़ौतासर ना dzieci Lols j goes self- 70 था लो जौ सेल्फ और एक पेशेंट आई उसकी उमर करीकुरी 40 साल की है उसके पिता जी को डेड़ी को उनको डिप्रेशन था और उनको मांसिक रोक के कारणी उनकी उसमें कुछना कुछ बिमारी आगे उसमें डेथ हो गई उसके एक सिस्टर है बड़ी वाली तो वो सिस्टर ने सुसाइड कर लिय और अभी इसको लगता है कि मैंने भी सुसाइड करना चाहिए वह बार बार जाती है रेल्वे ट्रैक के ओपर और दोड़ना चलू कर देती और वहां जाके वह बुलती मेरे को सुसाइड करना है उसको इतना डिप्रेशन आया हुआ है उसको लगता है कि मेरी जो सिस्टर मर ईंजूरी करेना जखम कर लेना ऐसा उनको वीचार आते हैं यह जो है यह डिप्रेशन करीब करीब 6 से 9 मेने तक रहता है इसलिए वह व्यक्तिका ट्रीटमेंट होना जरूरी है और ट्रीटमेंट ही हुआ एंटीडिपरेशन्ट ड्रग्स है अब इतने आशकल अच्छे दवाये निकली है मेडिसेंस कि जो केमीकल लोचा डिपरेशन में होता है ह Commerce to turn in्लेवल्स डॉ पामीन लेवल्स नॉरेपिनेफिरिन यह माई यह जोलेकेशट वजो ब्रेन में कम हो जाती है और उसके वाज़र। मेडीसिन ऐसी जल्दी नोर्म विक्ति को ऑचा कारण के बजह पती ह seperti post होंगा तो वह कारण को दूर करना कांसिलिंग करना हिपनो ठेरेपी करना है और हिपनोझीस में उसका कॉंसिलिंग हिपनोचिज प्लसuls कॉंसिलिंग होता है उसको साइको धिर जाती है दो यह सब ट्रीट्मेंट से वह पूरण अच्छा हो सकता है क्या होता है कि इसकी डिप्रेशन अच्छा होने के बाद में तुरहनों लोग बन करते थे तो दवए बनना करते हुए दवाइ कम से कम नौ महने से बारा मेने तक बाद में भी दवाइ लेना चाहिए ताकि रिल्याफ्स आने के चांसे कम है और रिल्याफ्स जो आता ही है कभी मतलब फिर से की बैमरी आती है तो सतरक होना जरूरी है थोड़ा भी थोड़ी हाथ सिंथा है थोड़ा भी नर्वस्ने आ गया तो तूरें डॉक्टर के बास में आना जरूरी है यह अगिसे थो भ्यू होता है तो यह जानकरी मेंक लोग होंगा कि यह नया रवन ध है डिप्रेस्ट है सैड है कभी सारे लोग है मैंने पहले बता है कि 5-17 प्रतिशत लोगों को यह है तो उनको जरूरे वीडियो शेयर करो आपके आसपास में लोग होंगे उनको डॉक्टर की सला लेने के लिए बोलो डिप्रेशन जिती ठीक हो गया उनका और वो ठीक होता ही ह इलाज किया तो तो वो नॉर्मल अपना जीवन जी सकेंगे हमारा उद्देश है कि नशा मुक्त भारत जैसन मुक्त भारत और हरे एक वेक्टिव को मांसिक स्वास्त है हमारे देश में तो उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा आपको वीडियो अच्छा लगा तो जिरू लाइक करो सबस्क्राइब करो शेर करो आपके वाटसेप ग्रूप के ऊपर आपके फेस्बूप के ग्रूप के ऊपर शेर करो थैंक यू वेरी मुच